हेलो गाइस वल्कम बैक टो दे यूटूब चैनल एंड्रोइड एंसी ओपो रेनो फोर से जब वो चाहना के अंदर लॉंच हो चुका है दोस्तों तो आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ ओपो रेनो फोर और फोर प्रो के स्पेस्फिकेशन और इसके प समार्टपॉन में आपकोész़ यह 10 प्लस का समपोर देखनी को मिल जाएगा और जो फिंगर पेंट संसले अ вूप को इन डिस्प्लै में ही दिया अब बात करते हें Oppo Reno 4 Pro के डिस्प्ले के बार में तो Oppo Reno 4 Pro में आपको 6.5 पेंच का Full HD Plus Super AMOLED वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा जो कि दोनों ही साइट से आपको Curve डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा Oppo Reno 4 Pro में आपको 90Hz का Refresh Rate देखने को मिलेगा और साथी यहाँ पे आपको 180Hz का Touch Sampling Rate फोन के टॉप लेफ साइट कर्णर में आपको Single punch on launch देखने को मिल जाएगा साथी Oppo Reno 4 Pro में आपको HDR10 Plus का support देखने को मिल जाएगा जो fingerprint sensor है वो आपको इन डिस्प्ले में ही दिया गया है Oppo Reno 4 Pro में आपको 12MP का और यहाँ पे आपको Sony का MX586 वाला sensor लगा गया है साथी Oppo Reno 4 Pro में आपको OIS का भी support देखने को मिल जाएगा साथी यहाँ पे आपको 13MP का telephoto lens 12MP का ultra wide angle lens और 4 जो camera वो आपको TOF camera देखने को मिल जाएगा साथी Oppo Reno 4 Pro में आपको 5X का optical zoom and 20X का आपको digital zoom का support देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं Oppo Reno 4 के camera के बाएगा हम दोस्तो तो Oppo Reno 4 में भी आपको quad ray camera का ही setup देखने को मिलता है और जो main camera वो आपको 48MP का और यहाँ पे आपको Sony का MX586 वाला sensor लगाया गया है और इसका जो focus है वो 1.7 अपचक है बट Oppo Reno 4 में आपको OIS का support नहीं देखने को मिलेगा साथी यहाँ आपको 8MP का ultra wedding lens 2MP का telephoto lens और जो 4th camera वो आपको TOS camera देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के front camera के बाएम दोस्तो तो Oppo Reno 4 में आपको colorful night video record कर पाओगे anti-shake 3.0 technology आपको दोनों स्मार्टफोन के camera में देखने को मिल जाएगा साथी दोनों स्मार्टफोन के front camera में आपको video stabilization देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के hardware के बार में तो Oppo Reno 4 और 4 Pro में आपको snapdragon का 765G वाला chipset देखने को मिलेगा विद octa code 2.4 GHz के processor के साथ जो GPU आपको adderno का 620 का देखने को मिल जाएगा और साथी दोनों स्मार्टफोन में आपको android 10GB of the box देखने को मिलेगा विद color OS 7.2 UI के साथ RAM और रोम वेरिंट की बात करें दोस्तों तो Oppo Reno 4 जाएगा यहाँ पे आपको 6GB RAM और 8GB RAM वेरिंट देखने को मिलेगा और वही Oppo Reno 4 Pro में आप 8GB RAM और 2LGB का RAM वेरिंट देखने को मिल जाएगा साथी दोनों स्मार्टफोन में आपको 128GB और 256GB वाला इंटरेंश देखने को मिल जाएगा अब बात करते हैं Oppo Reno 4 और 4 Pro के बैटरी के बारे में दोस्तों तो यहाँ पे आपको 4000MH का बैटरी देखने को मिलेगा बट इस बैटरी को चार्ज करने के लिए Oppo की तरब से 65W का सुप और वाक का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा Oppo की 65W के वाक चार्जर से आप 15 मिनट में 60% बैटरी क चार्ज कर पाऊगे और 36 मिनट में आप 100% जो वो बैटरी क चार्ज कर पाऊगे अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के कलर वेडियंट के बारे में दोस्तों अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के प्राइस के बारे में दोस्तों अब बात करते हैं ओपो रेनो 4 के स्टार्टिंग वेडियंट का प्राइस होगा वो आपको 32,000 पड़ेगा और 8GB RAM के साथ जो 256GB वाला इंटरन पड़ेगा उसका आपको 35,000 पड़ेगा अब बात करते हैं कि अपो इनो 4 इसका स्टार्ट हो जाएगा चायना के अंदर ऑफ लाइन और आफ लाइन और आउनलाइन तो यह कुछ बाते थे अप लोग को यह वीडियो पसंद आ होगा और भी कुछ इसके डेटेल हमें पता चलेंगी कि ओपो इनो 4 इज है वो इंडिया के अंदर कब तक लॉंच होगा तो मैं आप लोग शाथ जो शेयर करूंगा फिलाव इस वीडियो में इतना ही ऐसा अगर तो आप लोग को यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दिजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा अगर आपका कोई भी सवाल यह सुझा हो तो प्लीज आप मुझे कॉमेंट करके बता सकते हैं फड़ में मिलता एक न्यू और एक एक्साइटिंग वीडिय जाहिंद वांदे मातरम थांक यू फू वाचिंग इस वीडियो